Hello and welcome to your favourite channel BRAINO SOLUTION। आज हम करेंगे Question नंबर 4। ठीक है, क्या कह रहे हैं यहाँ पे तुम्हारे पास एक फिगर गिवन है। ठीक है, यहाँ पर तुम्हारे पास angle A B C 69 degrees given है, तो हम लिख लेते हैं क्या क्या गिवन है। ठीक है, लिखो एंगल ए बी सी है 69 डिग्रीज। ठीक है, फिर एंगल ए सी बी ये कितना है, angle A C B this is 31 degrees. ठीक है, ये कह रहे हैं you have to find out angle B D C, इसको जो है तुम लोग को निकालना है। ठीक है, अब देखो बी डी सी मैं क्या कर सकती हूँ, हम कैसे इसको स्टार्ट करेंगे इस क्वेश्चन को। तो देखो बच्चों, ये जो एंगल है, ठीक है, ये ये वाला सेगमेंट है, ठीक है, इसी में ये वाला एंगल है, इसी में ही दूसरा एंगल है बी ए सी। कैसे समझते हैं कि देखो ये B D C B C chord पर है, ऐसे ही बी ए सी ये भी बी सी कॉर्ड पर है, तो दोनों एंगल सेम सेगमेंट में, ठीक है। तो मैं क्या कह सकती हूँ कि angle B A C is equal to angle B D C. क्यों है? क्योंकि angles in the same segment. ठीक है, क्लियर है ये वाली बात। अब हम क्या कहेंगे, लेकिन तुम्हें तो अब बी ए सी भी नहीं पता, हमें तो नहीं पता है, तो हम क्या करेंगे, इन ट्रायंगल बी ए सी, मैंने ये वाला ट्रायंगल पूरा ले लिया, ठीक है, इसमें एंगल सम प्रॉपर्टी निकालते हैं कि तीनों एंगल्स का सम 180 होगा, तो मैं यहाँ से कह सकती हूँ angle B A C plus angle A B C plus angle B C A, ये कितना होना चाहिए 180 डिग्री। ये क्या लगाया मैंने, एंगल सम प्रॉपर्टी, लिख दो एंगल सम प्रॉपर्टी। ठीक है बच्चों, अब देखो बी ए सी तो तुम्हें पता नहीं, तो हम लिख देंगे angle B A C plus A B C कितना है तुम्हारा 69 डिग्रीज गिवन है, बी सी ए कितना गिवन है तुम्हारा 31 डिग्रीज गिवन है, ये सब मिलके हो जाएगा 180। ठीक है, तो इन दोनों का सम कितना हो जाएगा तुम्हारा, ये हो जाएगा 100, है ना। तो एंगल बी ए सी कितना हो जाएगा 180 माइनस इन दोनों का सम है 100, है ना, तो मैं इसे सीधा सीधा 100 लिख दूँ, ठीक, 100 को इधर लाओ तो माइनस हो जाएगा, तो एंगल बी ए सी कितना हो जाएगा तुम्हारा 80 डिग्रीज। ठीक है, क्लियर है। अब देखो बच्चों, जब बी ए सी 80 आ गया तो मैं कह सकती हूँ एंगल बी डी सी कितना हो जाएगा, ये भी तुम्हारा 80 डिग्रीज हो जाएगा। ठीक है, तो लिख दो नीचे angle B A C is equal to angle B D C, तो मैं कह सकती हूँ कि angle B D C is also 80 degrees. ठीक है, क्लियर है। आई होप ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। अब आ जाओ तुम इसके Question नंबर 5 पर।
अब आ जाओ बच्चों क्वेश्चन नंबर 5 पर, ठीक है। ये कह रहे हैं यहाँ पे तुम्हारे पास 4 पॉइंट एक सर्कल पर ए बी सी डी, ठीक, यहाँ पर इसके डायगनल्स हैं ए सी और डी बी, ये दोनों जो मीट कर रहे हैं वो पॉइंट ई पर मीट कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर है। अब देखो ये कह रहे हैं बी ई सी तुम्हारा 130 डिग्रीज है, क्लियर है। ई सी डी ये 20 डिग्रीज है। अब तुमको angle B A C find out करना है। तो देखो सबसे पहली बात मुझे पता है एंगल बी ए सी किसकी इक्वल होगा, एंगल बी डी सी के। हमारी अप्रोच क्या रहेगी पहले वो समझो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। हाँ, B A C B D C के इक्वल होगा, ऐसा क्यों होगा, क्योंकि दोनों सेम कॉर्ड पर है, बी सी कॉर्ड पर है, बी ए सी और बी डी सी, ठीक है। तो तुम लोग इसका रीज़न क्या लिखोगे, angles on the same segment, ठीक है, angles on the same segment are equal. Reason बच्चों हमेशा दिया करो, है ना। चलो ये दोनों एंगल सेम हो जाएंगे। अब मैं क्या करूँगी, अब मैं बी डी सी को पहले सॉल्व करते हैं अब हम। तो देखो इन ट्रायंगल ई डी सी, ये छोटा वाला ट्रायंगल लो, ठीक है। यहाँ पर देखो angle D E C plus angle B E C, D E C B E C कितना होगा बच्चों, 180 डिग्री। क्यों होगा, क्योंकि they are forming a linear pair, linear pair बना रहे हैं तो दोनों जो है 180 डिग्री होगा दोनों का सम। हमें पता है बी ई सी कितना है तुम्हारा 130 डिग्रीज, तो मैं डी ई सी निकाल लूँगी। डी ई सी कितना हो जाएगा बच्चों, 180 माइनस कर दो ये वाला, ये कितना है 130 डिग्रीज, तो यहाँ पे मेरा आंसर आ गया 50 डिग्रीज, ठीक। तो मुझे अपना डी ई सी 50 डिग्रीज मिल गया। अब देखो बच्चों ई डी सी में तुम्हें ये एंगल मिल गया, 20 मिल गया, ऊपर वाला निकल जाएगा कि नहीं, कैसे नहीं मिलेगा हमें, angle D E C plus angle E D C plus angle D C E कितना होगा ये तीनों 180। कैसे होगा, एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है। अब देखो बच्चों ये हमारे पास है 50 डिग्रीज, ई डी सी हमें निकालना है, ठीक है। ये कितना है 20 डिग्रीज, सबका टोटल आएगा 180, ये दोनों मिलाओ 70 डिग्रीज, ठीक है। तो मैं क्या करती हूँ, 70 को उधर ले जाती हूँ, तो ये माइनस सेवेंटी डिग्रीज हो जाएगा, ठीक। ये हो जाएगा तुम्हारा 110 डिग्रीज, राइट। तो अब तुम्हारे पास ई डी सी कितना आ गया, 110 डिग्रीज, राइट। अब तुम कहोगे बी ए सी कैसे निकालेंगे, तो वो भी देख लो भाई।
देखो बच्चों angle E D C one hundred and ten degrees, E D C मैं इसको क्या बोल सकती हूँ, बी डी सी बोल सकती हूँ ना, वही एंगल तो है ये, ठीक है। और हमको पता है angle B A C is equal to angle B D C, हमने ऊपर देखा था कि दोनों एक ही सेगमेंट में है, तो मैं कह सकती हूँ B A C is equal to one hundred and ten degrees, right. ठीक है बच्चों, आसाम से समझ में आया ना तुम लोगों को। अब आ जाओ इसके क्वेश्चन नंबर 6 पर। देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर 6 में आपको क्या करना है, ए बी सी डी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, ठीक है। मतलब क्या है, ये पूरा क्वाड्रिलेटरल एक सर्कल पे है, ठीक है। अब ये कह रहे हैं तुम्हारे पास गिवन है angle D B C 70 degrees है, ठीक, फिर angle B A C 30 degrees है, राइट। ये भी गिवन है कि ए बी बी सी के इक्वल है, क्लियर। अब तुमको क्या करना है, फाइंड आउट करना है एंगल बी सी डी और एंगल ई सी डी, ठीक है। तो क्या हमारी अप्रोच रहेगी, तो देखो बच्चों सबसे पहले तो हमें पता है angle B A C equal होगा एंगल बी डी सी के। क्यों होगा ऐसे, ये एंगल इसके इक्वल क्यों होगा बच्चों, क्योंकि दोनों सेम सेगमेंट पे लाई करते हैं। ये कैसे समझोगे कि देखो दोनों एक ही कॉर्ड पे लाई कर रहे हैं, बी सी कॉर्ड पर ये दोनों एंगल, तो मैं कह सकती हूँ यहाँ से, अच्छा रीज़न दो पहले, angles on the same segment, ठीक है, दोनों एंगल सेम सेगमेंट पे, तो दोनों एंगल सेम हो गए, ठीक है। तो यहाँ से तुम्हारे पास एंगल बी डी सी कितना आ गया, 30 डिग्रीज। एक चीज़ हो गई। अब ये देखो बच्चा, एक एंगल तो तुम्हारे पास आ, अच्छा नहीं, हमारे पास बी डी सी आया है, ठीक है। अब रुको, अब ये देखो बच्चे, ये कह रहे हैं इन ट्रायंगल, अभी रुको, ये भी रुको, हम्म, in triangle B D C, B D C triangle में देखो तुम्हारे पास angle D B C given है 70 degrees, angle B C D plus angle B D B D C, sum कितना होगा 180 डिग्रीज। क्यों होगा बच्चों, एंगल सम प्रॉपर्टी लगाने से, ठीक है। ये सब सारे एंगल्स का सम कितना हो जाएगा 180 डिग्रीज, ठीक है। तो तुम्हारे पास डी बी सी कितना गिवन है 70 डिग्रीज, ठीक। बी सी डी तुम निकालोगे अभी, है ना, plus angle B D C तुमने भी कितना निकाला है 30 डिग्रीज, राइट। सबका सम हो गया 180। तो तुम यहाँ से बी सी डी निकाल लोगे, 180 माइनस इन दोनों का सम 100 है ना, इधर लाओ तो माइनस हो जाएगा 100, तो यहाँ से तुम्हारा 80 डिग्रीज आ गया। क्लियर है। तो तुम्हारे पास बी सी डी एक चीज़ तो हमने कर ली यहाँ पर 80 डिग्रीज, है ना। अब तुम्हें ई सी डी निकालना है, वो कैसे निकालोगे, तो देखो बच्चों तुम इस वाले ट्रायंगल में देखो, ए बी सी ट्रायंगल में, In triangle A B C, A B C triangle में ए बी देखो इक्वल है बी सी के, ए बी बी सी के इक्वल है, ठीक है। तो ये गिवन है तुम्हारे पास, है ना। तो मैं कह सकती हूँ दैट एंगल इक्वल अगर होता है लाइन सेगमेंट तो इक्वल एंगल सबटेंड करता है, है ना। तो एंगल बी ए सी इक्वल हो जाएगा एंगल बी सी ए के। जब ये थर्टी है तो बी सी ए भी थर्टी होगा, तो मैं कह सकती हूँ angle B C A is equal to thirty degrees, ठीक है। तो तुम्हारे पास बी सी ए आ गया थर्टी डिग्रीज, ठीक। तुम इसको क्या लिख सकते हो, एंगल बी सी ई भी लिख सकते हो, एक ही चीज़ है। ये वाला एंगल थर्टी आ गया है, ठीक है, क्लियर है, आधा एंगल, ठीक है। जब पूरा तुम्हारे पास एट्टी था बच्चों, पूरा एट्टी था, आधा थर्टी आ गया, तो मैं कह सक क्या कह सकती हूँ बताओ। तो मैं इसको देखो एंगल बी सी डी को तुम कैसे लिख सकते हो, angle B C E plus angle E C D लिख सकते हैं, ठीक है। बी सी डी टोटल तुम्हारे पास एट्टी था, ठीक है, बी सी तुम्हारे पास थर्टी आ गया, तो एंगल ई सी डी निकल जाएगा, तो एंगल ई सी डी कितना हो जाएगा, एट्टी माइनस कर दो थर्टी, ये हो जाएगा यहाँ पर तुम्हारे पास फिफ्टी डिग्रीज, ठीक है, क्लियर है। आई होप अच्छे से समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching BrainoSolutions.